फ्रेंड्स, आप में से ना चने का साग किस किस को पसंद है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और यदि आपने कभी नहीं खाया है तो इस वीडियो को फुल वॉच करिएगा और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए कि आपको चने का साग ना पालक पनीर और सारी चीज़ों से ज़्यादा अच्छा लगेगा। जैसे चने का निमोना होता है वैसे ही चने का साग, लेकिन इसका टेस्ट अलग होता है, निमोने का अलग है और साग का अलग है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर कि जो chane ki bhaji होती है थोड़ी सी हेडेक वाली होती है, क्योंकि उसमें कई बार इल्लियाँ वगैरह होती है, साफ़ करने में टाइम लगता है। लेकिन यदि आप chane ki bhaji को ये थोड़ा सा झाड़ झाड़ के साफ़ करेंगे ना, मतलब थोड़ा सा हिला के अच्छी तरह से, तो उसमें सारी इल्लियाँ कीड़े निकल जाते हैं और chane ki bhaji बिल्कुल हमें मिल जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको कम से कम चार वॉश में साफ़ किया है, क्योंकि ये थोड़ी गंदी भी कई बार रहती है और नहीं भी है तो भी हमें कम से कम चार बार अच्छी तरह से भर कर इसे धो लेना है। और पानी को निकाल लिया और ले लिया है प्रेशर कुकर में। तो इस प्रेशर कुकर में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि जब हम इसको स्टीम करेंगे ना तो स्टीम में तो इसमें काफ़ी सारा पानी हो जाता है। और इसके साथ ही इसमें हमने लहसुन की कलियाँ ली है। तो ये लहसुन की कलियाँ कम से कम पंद्रह से बीस हैं और साथ में हमने ले लिए हैं टमाटर। इनको पूरा पूरा नहीं कट किया है, सिर्फ बीस से इसे चार भागों में बांट दिया है। और इसके साथ यहाँ पर हम ले लेंगे दो हरी मिर्च। के साथ ही हम इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़िया बनाने के लिए इसमें लेंगे अदरक। इन सभी को हम क्या करेंगे, जो हमने chane ki bhaji ली है इसके साथ में ही स्टीम दे देंगे। स्टीम देंगे हम कम से कम तीन विसल आने देंगे, उसके बाद कुकर बंद कर देंगे। तो देखिए सारी chane ki bhaji और जो हमने इसमें वेजिटेबल्स डाली थी वो सभी अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी हैं। अब हमको क्या करना है, इसको निकाल लेना है एक प्लेट में। आप स्ट्रेनर में भी निकाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर थाली में निकाला है। और इसको थोड़ा सा ठंडा होने रख देना है। और ठंडा होने के बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे और जो इसका पानी है उसको हम ग्लास में अलग निकाल लेंगे और जब हम सब्जी बनाएंगे तब उसमें ऐड कर देंगे। तो अब हम चलते हैं आगे और आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिए कढ़ाई और इसमें ले लिया है तेल, ये कुकिंग ऑयल है। और इसमें ले लिया हमने दो प्याज को बारीक काट कर लिया है और इसे ब्राउन होने तक अच्छी तरह से भून लेना है। जब ये थोड़ा ब्राउनिश या ट्रांसपेरेंट होने लगेगा तब हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा प्याज लगभग भुन गया है। तो इसमें हम लेंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच राई। ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए कि कोई भी सब्जी हम बनाते हैं ना तो बघार का अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा बघार तैयार हो रहा है और इसमें एक बहुत ख़ास इंग्रेडिएंट्स है, वो है सफ़ेद तिल। यहाँ पर हमने दो चम्मच भर कर सफ़ेद तिल को ऐड किया है और जब वो तड़कने लगेगी उसके बाद गैस को लो कर देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे हमारे बेसिक मसाले, जिसमें है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच है लाल मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच है धनिया पाउडर। हम थोड़ा सा इसको तीखा बनाते हैं, जो चने का साग होता है ना, इसको तीखा बनाया जाता है। यदि आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो आप थोड़ा क्वांटिटी को कम कर सकते हैं मिर्च की। और जब हमारे मसाले भी भुन गए तब हमने ग्राइंड किए हुए जो हमने chane ki bhaji और टमाटर वगैरह जो बॉईल करके रखे थे, स्टीम करके रखे थे, उसको हमने बारीक पीस लिया और फिर उसके बाद हमने इस बघार में इसको ऐड कर दिया और उसको पूरा मिक्स कर दिया। आपको पूरा ऊपर नीचे करते हुए इसे अच्छी तरह से बघार में मिक्स कर देना है और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो देखिए ये इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मटर। हरी मटर इसमें बहुत टेस्टी लगती है तो इसके बिल्कुल भी मत करिएगा। यदि नहीं है तो पहले हरी मटर को मार्केट से लाइए, छीलिए और उसके बाद इसमें ऐड करिए, फिर हम सब्जी बनाएंगे। क्योंकि यदि इसमें हरी मटर नहीं डाली ना तो फिर इसका टेस्ट तो उतना अच्छा आएगा ही नहीं। इसीलिए इसमें आलू मत ऐड करिए, हरी मटर को ऐड करिए और पूरा मिक्स कर दीजिए। जब ये मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारा स्टीम किया हुआ पानी था सब्जी के साथ में, भाजी के साथ में जो स्टीम में निकला था, पहले हम उस पानी को ऐड करेंगे। यदि थोड़ा और आपको इस भाजी को, साग को पतला करना है तो आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। ये भाजी जो होती है ना, ये गर्मा गर्म राइस के साथ बहुत टेस्टी लगती है और गरम गरम रोटी के साथ तो कहने ही क्या है। यदि आप बिर्रा की रोटी जानते हैं, चने और गेहूं के आटे की रोटी, तो इसके साथ वो रोटी बहुत टेस्टी लगती है। तो देखिए हमारी जो भाजी है पूरी मिक्स हो गई। इसमें हमने ले लिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक कर पकने देंगे। देखिए दो से तीन मिनट के बाद जब इसे खोल कर दिखाया है तो हमारी सब्ज़ी लगभग बन चुकी है। इसमें हम सिर्फ गरम मसाला और आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद एक मिनट इसे बॉईल करने के बाद हम सब्ज़ी को बंद कर देंगे, मतलब गैस की नॉब को बंद कर देंगे, तो हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। चने का साग बनाने का बहुत ही इजी तरीका है ये, इसे स्किप नहीं करिएगा। और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और नोटिफिकेशन की जो बेल होती है उसको भी ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो देखिए यहाँ पर ले लिया हमने गरम मसाला पाउडर, तो आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया था और आधा चम्मच इसमें आमचूर पाउडर ऐड किया है। इसको इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद एक मिनट इसे हम ऐसे ही खुला पका लेंगे। गैस की नॉब को आपको स्लो रखना है। अब देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। हम इसे सर्व करने के लिए लेकर आ गए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, लाइक शेयर प्लीज़ करिएगा।